नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश, आप देख रहे हैं एग्री एडवाइज। दोस्तों, आज की वीडियो में हम गेहूं की उपज बढ़ाने के चार दमदार तरीके बताने जा रहे हैं। यानी इस तरीके को यदि आप फॉलो करते हैं तो निश्चित ही आप अपने गेहूं से पैदावार अधिक ले पाएंगे। जो आपको पहली सिंचाई करना है, पहली सिंचाई से लेकर के जब आपकी गेहूं लगभग 70 से 75 दिन की हो जाती है, इस समय तक आपको कौन-कौन से कार्य करने हैं। यदि आप टाइम से काम करते हैं, बिल्कुल एक फिक्स निश्चित टाइम पर ये कार्य निपटा लेते हैं, तो आपकी गेहूं की पैदावार निश्चित ही बढ़ जाएगी। तो जो आप पहली सिंचाई करते हैं, सामान्य रूप से जो उत्तर प्रदेश या एमपी के किसान भाई जो करते हैं पहली सिंचाई, लगभग 20 से 25 दिन के बीच में करते हैं। तो 20 से 25 दिन पर आप जब पहली सिंचाई कर लेते हैं, पहली सिंचाई करने के बाद यदि आपके गेहूं में खरपतवार हैं तो खरपतवार नाशी को आपको दे देना है। जब खरपतवार नाशी को दे देंगे तो लगभग उसके एक सप्ताह के बाद आपको ग्रोथ प्रोमोटर और उर्वरकों को देना ज़रूरी रहता है, जिससे जो खरपतवार नाशी देने के बाद पौधा आपका कमज़ोर हो जाता है, पीलापन आ जाता है, वो दूर हो पाएगा। और जो आप ग्रोथ प्रोमोटर देंगे और उर्वरक देंगे तो इससे पौधे में ग्रोथ बढ़ेगी, टेलरिंग बढ़ेगी। आप जितनी अच्छी टेलरिंग आप अपने गेहूं की कर पाएंगे उतनी ही आपको अच्छी पैदावार मिल पाएगी, क्योंकि यदि गेहूं में टेलरिंग कम होगी तो पैदावार आप अधिक नहीं ले सकते हैं। वो अलग की बात है दोस्तों, अलग-अलग वैरायटी में टेलरिंग की संख्या कम या अधिक हो सकती है, लेकिन फिर भी आप किसी भी वैरायटी की बुआई किए हो तो लगभग 15 से 20 कल्ले तो आपके गेहूं में होने ही चाहिए यदि आपको अच्छी पैदावार लेनी है। तो जब आप पहली सिंचाई के लगभग एक सप्ताह के बाद आपको टॉप ड्रेसिंग के रूप में यदि आप शुरुआत में उर्वरकों की बुआई कर दी है तो आपको मात्र यूरिया देना रहता है। जो यूरिया की मात्रा आप पहली टॉप ड्रेसिंग में लगभग 45 से 50 किलोग्राम प्रति एकड़ कर दें। इसके लगभग 3 से 4 दिन के बाद आपको ग्रोथ प्रोमोटर यूज करना है। यदि आप इसके साथ साथ उन्नीस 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 उर्वरक का स्प्रे करना चाहते हैं तो लगभग 10 दिन का गैपिंग यूरिया देने के बाद ज़रूर रखें, नहीं तो आपकी फसल जल भी सकती है। तो यहाँ पर जो चीज़ें आपको देना है यहाँ पर हम बता रहे हैं, आप अपने अनुसार कर लेना। जैसे मान लिया आपने यूरिया दे दी है और यूरिया के बाद यदि आप एन पी के उन्नीस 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 का स्प्रे करना चाहते हैं तो 10 दिन का अंतर रखना है। यदि आप केवल ग्रोथ प्रोमोटर आप देना चाहते हैं तो 3 से 4 दिन के अंतर पर ग्रोथ प्रोमोटर का भी स्प्रे कर सकते हैं। तो जो ग्रोथ प्रोमोटर लेना है आपको लिक्विड ग्रोथ प्रोमोटर लेना है, जहां तक संभव हो आप ऑर्गेनिक ग्रोथ प्रोमोटर लीजिए, क्योंकि जितना अच्छे से ऑर्गेनिक ग्रोथ प्रोमोटर काम करते हैं उतना अच्छे से केमिकली ग्रोथ प्रोमोटर गेहूं की फसल में रिजल्ट नहीं दे पाते हैं। तो ऑर्गेनिक ग्रोथ प्रोमोटर में जो अच्छे ग्रोथ प्रोमोटर हैं, जैसे सागरिका हो गई, या बायोवीटा हो गई, इसका यूज करें। यदि आप सागरिका यूज कर रहे हैं तो साथ में ह्यूमिक एसिड ज़रूर ले लें, ये भी आपको इफ्को का ह्यूमिक जेड प्लस प्लस आसानी से मिल जाता है। दोनों को मिला सकते हैं, दोनों के साथ आप सल्फर भी मिला सकते हैं, जिंक भी मिला सकते हैं और यूरिया को भी आप साथ में मिला सकते हैं। या उन्नीस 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 दे रहे हैं तो आपको जिंक साथ में नहीं मिलाना है, बस इस बात का ध्यान रखना है और आपको स्प्रे कर देना है। स्प्रे करते समय ये भी ध्यान रखना है कि 180 से 200 लीटर पानी की मात्रा आप ज़रूर रखें, नहीं तो आपको इतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिल पाएगा, क्योंकि बहुत से किसान भाई हैं कम पानी का मिला करके स्प्रे कर देते हैं, जिससे उनको फसल में लाभ नहीं मिलता है बल्कि नुकसान भी उठाना पड़ जाता है। अब जब आप दूसरी सिंचाई करते हो, दूसरी सिंचाई सामान्यतः किसान भाई 45 से 55 दिन के बीच की अवस्था में करते हैं, तो ये ये टाइम है, इसके बीच में आप उन्नीस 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 का स्प्रे कर लें। यदि आप ग्रोथ प्रोमोटर को यूरिया बुआई के तीन से चार दिन के बाद दिया है तो आप उन्नीस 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 उर्वरक का स्प्रे बीच में ज़रूर कर लें, जिससे आपकी जो टेलरिंग और ग्रोथ है पौधे की काफ़ी अच्छी हो जाएगी। बाकी 45 से 55 दिन के बीच की अवस्था में आप उन्नीस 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 का स्प्रे ना करें। इस टाइम पर आप बारह इकसठ तेरह जीरो पैंतालीस का स्प्रे कर सकते हैं या जीरो बावन चौंतीस का भी स्प्रे कर सकते हैं। बाकी समय जो सेकंड टाइम होता है तो यूरिया की टॉप ड्रेसिंग सेकंड टाइम पर आप 30 से 35 किलोग्राम करें, यानी 45 से 55 दिन पर जब आप सिंचाई करते हैं तो उसके बाद आपको सेकंड यूरिया देनी रहती है, जिसकी मात्रा आप तीन तीस से पैंतीस किलोग्राम रखें। और यूरिया देने के लगभग 10 दिन के गैपिंग पर आप जीरो बावन चौंतीस या बारह इकसठ का स्प्रे ज़रूर करें यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है। बाकी दोस्तों इस टाइम पर आप दूसरे डोज के रूप में ग्रोथ प्रोमोटर ज़रूर दें और इस टाइम जो आपको ग्रोथ प्रोमोटर देना है वो सेम वही देना है जो आप पहले सिंचाई पर ग्रोथ प्रोमोटर दिया है। इसकी भी मात्रा जो जैविक ग्रोथ प्रोमोटर ले रहे हैं 250 ml रखनी है और 250 ml ग्रोथ प्रोमोटर को आपको एक एकड़ में स्प्रे करना है। बाकी इस टाइम पर यदि आपके खेत में कोई रोग, बीमारी, कीट आदि दिखाई पड़ते हैं या किसी तरह के फफूंद जनित रोग दिखाई पड़ते हैं तो आप फफूंद नाशक भी आसानी से इस ग्रोथ प्रोमोटर के साथ मिला करके स्प्रे कर सकते हैं, तो आपको दोनों का लाभ बढ़िया से मिल जाएगा। वैसे अलग-अलग डालने पर आपको अलग से खर्चा करना पड़ेगा, तो बेटर रहेगा कि जब आप दूसरी बार स्प्रे करें तो ध्यान दें कि यदि आपके खेत में किसी तरह का कीट लगा हुआ है, जड़ माहू लगा हुआ है, तो उसको भी मिला सकते हैं, यानी कीटनाशक भी मिला सकते हैं, फफूंदनाशक भी मिला सकते हैं, ग्रोथ प्रमोटर भी मिला सकते हैं और जीरो बावन चौंतीस या बारह इकसठ को भी साथ में मिला करके स्प्रे कर सकते हैं। बाकी सल्फर मिलाना चाहें तो सल्फर भी आसानी से मिलाया जा सकता है। अब जो दूसरी चीज़ें मिला रहे हैं उसके बारे में चलिए हम थोड़ी डोज बता देते हैं। यदि आप किसी घुलनशील उर्वरक को मिलाना चाहते हैं जैसे बारह इकसठ, तेरह जीरो पैंतालीस या जीरो बावन चौंतीस, इसकी आपको एक से डेढ़ किलो मात्रा रखनी पड़ेगी। अधिकतम दो किलो मात्रा रख सकते हैं क्योंकि इस समय पौधे की हाइट अधिक हो जाती है तो आप दो किलोग्राम मात्रा को भी स्प्रे कर सकते हैं। यदि आप सल्फर इस टाइम पर ले रहे हैं तो अस्सी प्रतिशत वाला सल्फर बेटर रहेगा। अस्सी प्रतिशत वाला सल्फर जो है इसकी मात्र 500 से 700 ग्राम मात्रा ही रखनी है। अधिक डोज में इसका स्प्रे इस समय करना इतना अच्छा लाभदायक नहीं और आपका पैसा भी व्यर्थ में अधिक जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों एक चीज़ बताना चाहेंगे, यदि आप इस समय कीटनाशक देना चाहते हैं तो सबसे बेटर रहेगा या तो आप क्लोरोपाइरीफास यूज कर लीजिए या थायोमिथाक्सम यूज करके और स्प्रे कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको दे सकते हैं। थायोमिथाक्सम पच्चीस प्रतिशत डब्ल्यू जी की ढाई सौ एम एल ग्राम मात्रा को साथ में आप मिला सकते हैं, या आप यदि क्लोरोपाइरीफास लेना चाहते हैं तो 500 सौ एम एल मात्रा लेकर के आप एक एकड़ में स्प्रे कर सकते हैं। 500 सौ एम एल जो मात्रा आप ले रहे हैं उसमें जो क्लोरोपाइरीफास की मात्रा वो 50 प्रतिशत की होती है, वही वाला यूज करें। यदि आप 20 परसेंट का यूज कर रहे हैं तो एक लीटर डोज आपको रखनी पड़ेगी। अब आप किसान भाइयों 50 से 55 दिन के समय पर आप इन उर्वरकों का, इन ग्रोथ प्रोमोटरों का यूज कर लेते हैं। इसके बाद जो अंतिम समय आता है तीसरी सिंचाई का, अक्सर तीसरी सिंचाई 70 से 75 दिन की अवस्था पर किसान भाई अपने गेहूं की फसल में करते हैं। तो जब तीसरी सिंचाई का अवस्था आती है तो इस समय के बाद लगभग गबोड़ अवस्था में गेहूं की फसल आ चुकी होती है और गबोड़ अवस्था से पहले आपको लिहोसिन का यूज जरूर कर लेना चाहिए। अब लिहोसिन का यूज करने से दोस्तों एक फ़ायदा आपको ज़रूर मिलेगा, क्योंकि अक्सर देखते हैं जो नई वैरायटियाँ आती हैं, बहुत सी गेहूँ की ऐसी वैरायटियाँ हैं जिसका पौधा पतला होकर के हाइट काफ़ी अधिक हो जाती है और अधिक हाइट होने के कारण जब उसमें बालियां निकलती हैं, दाने का भराव होता है, उस टाइम पर हवाएं तेज़ चलने लगती हैं, जिसके कारण फसल गिरने का 90 से पंचानवे प्रतिशत चांस बने रहते हैं। तो ऐसे में जब फसल गिर जाती है तो फसल गिरने पर आपकी उपज पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। तो फसल ना गिरे इसके लिए आप लिहोसिन का ज़रूर यूज करें। एक एकड़ में 100 एम एल मात्रा लिहोसिन की काफ़ी होती है, तो लिहोसिन का यूज कर लें। और लिहोसिन के अतिरिक्त यदि आप चाहें इस समय जैसे पोटास देना चाहें या जीरो बावन चौंतीस या जीरो जीरो पचास देना चाहें तो आसानी से इसको भी साथ में मिला करके मिक्स करके दे सकते हैं, क्योंकि यदि आप इस समय पोटास की मात्रा को दे देते हैं तो सबसे बेटर रहता है कि दाने का भराव जो होता है काफ़ी अच्छा होता है, दाने में चमक भी काफ़ी अच्छे से हो जाती है और जब आप लिहोसिन साथ में देते हैं तो फसल गिरने की संभावना भी खत्म हो जाती है। तो इस टाइम पर आपको इन सभी तरीकों को शुरू से अंत तक अपनाने से निश्चित ही आपकी गेहूं से पैदावार अधिक मिलेगी और आप अच्छे किसान और अच्छी खेती कर पाएंगे। आशा करते हैं इस जानकारी से आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तो चलिए दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए। धन्यवाद।